Hello dosto, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं aloe vera kitne prakar ka hota hai। तो चलिए video को शुरू करते हैं। दोस्तों, aloe vera की प्रकार की अगर बात की जाए तो इसके कई प्रकार मौजूद है। सभी के बारे में बताना आसान नहीं है, लेकिन कुछ के बारे में मैं आपको जानकारी देता हूँ। नंबर वन, एलो बारबाडेंसिस। दोस्तों, यह aloe vera का सबसे आम प्रकार है। यह aloe vera अपने औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। नंबर टू, टाइगर एलो। दोस्तों, यह aloe vera की सबसे खूबसूरत प्रजातियों में से एक है, जिसे एक छोटे से गमले या कंटेनर में रखा जा सकता है। दोस्तों, इसमें तलवार के आकार की पत्तियां होती है, जिस पर चितकबरे धब्बे होते हैं। नंबर थ्री, क्लाइंबिंग एलो। दोस्तों, यह aloe vera के दुर्लभ प्रजातियों में से एक है। इसकी पत्तियां आसपास के पेड़ पौधों में फैल सकती है। नंबर फोर, एलो डेस्क इंगसी। दोस्तों, यह aloe vera की सबसे छोटी प्रजाति होती है। यह केवल दो से तीन इंच तक बढ़ती है। गहरे हरे रंग की पत्तियों पर सफ़ेद धब्बे होते हैं। गर्मी के मौसम में इस पर पीले नारंगी रंग के फूल खिलते हैं। नंबर फाइव, रेड एलो। दोस्तों, धीमी गति से बढ़ने वाले रेड एलो को पानी की कम आवश्यकता होती है। सूरज की किरण पड़ते ही यह खूबसूरत लाल रंग सा दिखाई देता है। यह aloe vera के सबसे आकर्षक किस्मों में से एक है। तो दोस्तों, अभी आपने aloe vera के कुछ प्रजातियों के बारे में जाना। video कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। Thanks for watching.